हेलो फ्रेंड स्वागत आपको मेरे यूटूब चनल पर दोस्तों बहुत सारी महिलाएं ऐसी होती हैं जिनको डिलेवरी के बाद मतलब बच्चा पैदा होने के बाद मिल्क का जो परडुक्सन है बहुत कम रहता है मतलब दूद उनमें बहुत कम बनता है इसी कारणकियों जै होता है जिसकी वज़े से इस वीडियो में मैं explain करने वाला हूं बताने वाला हूं लैक्टोनिक ग्रेंवल्स के बारे में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है लैक्टोनिक ग्रेंवल्स जो की मिल्क के परडुक्सन को बढ़ा देता है नेचरूली तरीके से मतलब जिन महिला करेंगे पूरे डिटेल में इस लैक्टोनिक सीरप के बारे में जैसे कि क्या-क्या कंपोजीशन डाला गया है इसका डोज कैसे लेना है कितने रूपे आएगा कहां पर मिलेगा किस तरह से इस्तेमाल करना है पूरी जानकारी देने वाला हूं आप वीडियो को लास्ट तक देखें तो सबसे पहले बात कर लेते हैं लेक्ट पैर के बारे में इसो कारी कर जाता है कुरा क् आण बोटल इतना दो सो गराम की दो ोगर कि जो प्रेज था सब्सक्राइक प्रॉटल यह को एat दो जड़ी बोट्या डाली गहीं है जो कि महिलाों करना है देखो इसमें डाला गया है सतावरी जो कि महिलाओं के लिए बहुत जादा लाबगारक होता है सफेद जीरा डाला गया है उसके रावा इसमें डाला गया है पालक येस्टी मधु डाला गया है और इसमें डाला गया है केसर और सोवा ये 6 ingredients डाले गए हैं 6 जड़ी बूटिया डाले गई हैं जो की दूध को बढ़ाने का मदद करती हैं और यह एक आयरवेदिक दवा है इसके कोई भी side effect नहीं है अब बात कर लेते हैं इसका डोज के बारे में कि लेना कैसे है तो इसका डोज जो है दिन में आप दो बार सुबय और साम एक गलास दूध लेना है उस एक गलास दूध में इसमें एक इस्पून होता है चमच होता है उस चमच से दो चमच आप उस दूध में डालके मिला ले मिलाने के बाद आप उसको पी ले, पूरा पी ले, सुबह और साम में, यह आपको दो टाइम लेना है, सुबह और साम, और इसको आप एक महने तक लेना है, एक महने में आपका जो दूद नहीं बन रहा है, वो बनना इस्टार्ट हो जाएगा, और जो आपके बच्चे को दू तो यह करें आप कि अपने बच्चे को मां का दूद ही पिलाएं एक साल दा करीब करीब उसके बाद अगर वह बागी दूद्रा भी दूद्र पिलेंगे तो कोई दिख्कत नहीं लेकिन इस्टार्टिंग फेज में मां का दूद्र ही बहुत ज्यादा जरूरी होता है दोस्तों अगर बात करें सेफ्टी की तो यह सेफ है इसमें कुछ दिक्कत नहीं है यह महिलाओं को दूद्र को बढ़ाने के लिए यूज किया जाता है और ये पूर्सों के लिए कोई यूज नहीं है महिला इसको ले सकती है बच्चों का भी इसका कोई यूज नहीं है तो ये पूरी जानकारी थी लैक्टिक ग्रुनवल्स के बारे में I hope मैं आपको समझा पाया हूँ आज की वीडियो में